नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं International Labour Organization के बारे में। हाल ही में एक खबर आई है कि India has become the chair, मतलब चेयरमैन जो होगा गवर्निंग बॉडी का International Labour Organization का, वो भारत का प्रतिनिधि होगा। तो इस पे हम लोग एक व्यापक विश्लेषण करेंगे और देखेंगे कि ये International Labour Organization है क्या, ये क्या काम करता है और कौन है इसके चेयरमैन या कौन बनने वाले हैं इसके चेयरमैन, हम इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले StudyIQ आपके लिए लाया है comprehensive Prelims का Mains program for UPSC 2021। For more information download the app. जैसे कि मैंने आपको खबर बताई कि India has assumed the role of chairman of the International Labour Organization. ILO का सिंबल है ये। इंडिया चेयरमैन बनेगा अक्टूबर 2020 से और ये पोस्ट होल्ड करेगा जून 2021 तक। किस चीज के चेयरमैन बनेंगे भारत के प्रतिनिधि? वो है ILO के गवर्निंग बॉडी के। क्यों ये गवर्निंग बॉडी बहुत जरूरी है? क्योंकि गवर्निंग बॉडी ही है International Labour Organization की जो सारे मैटर्स जो भी रिलेटेड होते हैं पॉलिसी एजेंडा से लेकर ILO के बजट तक, साथ ही साथ डायरेक्टर जनरल का जो इलेक्शन होता है उसमें भी गवर्निंग बॉडी का बहुत बड़ा हाथ होता है। इंडिया पहले भी ILO का चेयरमैन या चेयर रह चुका है। 35 साल पहले इंडिया International Labour Organization का चेयर था और अभी 35 साल बाद एक अपॉर्चुनिटी मिली है भारत को। तो चलिए पहले देखते हैं International Labour Organization के बारे में। ILO फर्स्ट ऑफ ऑल एक यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है। ये आपको बहुत जरूरी चीज याद रखनी है exam पर्सपेक्टिव से लेकर। इसका क्या मैंडेट है मैं एक व्यापक रूप में आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, लेकिन इन शॉर्ट उसका एजेंडा है कि सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस मिले किसको? लेबर्स को, जो वर्किंग क्लास है उनके लिए कुछ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेट करे और उनकी भलाई के लिए काम करता है। कब इसकी स्थापना हुई थी? याद रखना है exam पर्सपेक्टिव से, इसकी स्थापना हुई थी 1919 में, पहले विश्व युद्ध के बाद। After World War One League of Nations बना था, उसी के साथ International Labour Organization भी बना था और ये सक्सेसर ऑर्गेनाइजेशन है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद हम लोगों ने देखा कि यूनाइटेड नेशंस आ गया, संयुक्त राष्ट्र आ गया, उसके बाद भी ILO कंटिन्यू हुआ है। तो यूएन का ये सबसे पुराना बॉडी हम लोग कह सकते हैं। ILO के अभी फिलहाल 187 मेंबर्स है, 186 कंट्रीज है और कुक आइलैंड्स भी एक इसका भाग है। इसका हेडक्वार्टर्स है जिनीवा, स्विट्जरलैंड में। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम एक व्यापक रूप में देखेंगे इनका ऑब्जेक्टिव क्या है। इनका ऑब्जेक्टिव है कि काम, राइट टू वर्क मिले, it should be easily accessible, it should be productive, it should be sustainable work which should be available worldwide. और उस काम में फ्रीडम हो, इक्विटी हो, सिक्योरिटी और डिग्निटी हो। और ये किस तरह से उसको इंश्योर करते हैं कि ये सब मिले लेबर्स को, वर्कर्स को, वो डिफरेंट कन्वेंशंस और ट्रीटी साइन कराता है। अभी तक 189 कन्वेंशंस और ट्रीटीज साइन की गई है International Labour Organisation के तहत। इंडिया भी इसका भाग है। इसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट एट कन्वेंशंस है जिनको माना जाता है कि वो फंडामेंटल है with respect to principles of international labour and standards. तो बेसिक एम क्या है? ILO का एम है कि फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन रहे, जैसे ट्रेड यूनियंस, लेबर यूनियंस बने, उनके पास इफेक्टिव कलेक्टिव बार्गेनिंग के पावर्स रहे, किसी का शोषण ना हो, फोर्स्ड लेबर ना हो, चाइल्ड लेबर ना हो, तो ये सब चीजें देखता है International Labour Organisation. अगर कोई इसका भाग है, किसी ने कन्वेंशन साइन किया है, प्रोटोकॉल भी साइन किया है, मतलब हर साल इनको रिपोर्ट करना पड़ता है कि आपकी जो नेशनल लॉस है, आपके जो स्टैंडर्ड्स है with respect to labour, they are adhere to according to the ILO. तो रिपोर्टिंग होनी चाहिए। भारत इसका भाग है तो भारत रिपोर्टिंग करता है। इसके अलावा अगर हम लोग स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, मैंने बताया आपको गवर्निंग बॉडी एक बहुत ही सेंट्रल एक सेटअप है International Labour Organisation का। इसका मेन काम है कि ये एजेंडा सेट करता है। It sets the agenda of ILO. सारा बजट इन्हीं के हाथ में होता है, डायरेक्टर जनरल का इलेक्शन भी यही करते हैं। इसके अलावा साल में तीन बार मिलते हैं ये लोग, मार्च, जून और नवंबर में। तो ये सबसे बड़ी एग्जीक्यूटिव बॉडी है। इसके अलावा एक इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस है। ये इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस ये एक broad agenda with respect to conventions, treaties वगैरह सेट करते हैं। इसको इंटरनेशनल पार्लियामेंट ऑफ लेबर भी कहा जाता है। इन दोनों बॉडीज के अलावा एक इंटरनेशनल लेबर ऑफिस है। This looks out at the day to day working. इसमें 2700 से ज़्यादा ऑफिशियल्स है, 150 कंट्री से ज़्यादा यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन है, भारत से भी बहुत ज़्यादा फील्ड ऑफिसर्स है और यहाँ पे ऑफिशियल्स भी काम करते हैं। तो ये तो हो गई बातचीत International Labour Organisation के बारे में। चलिए हम डिस्कशन एंड करते हैं ये बात करके कि कौन बनने वाला है चेयरपर्सन। तो ये है खबर पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की। यहाँ पे बताया गया है कि 35 साल बाद इंडिया चेयरपर्सन बनेगा ILO की गवर्निंग बॉडी का। और कौन बनने वाला है? एक सीनियर आईएएस ऑफिसर है अपूर्व चंद्रा, जो ministry of labour and employment में सेक्रेटरी का ओहदा भी हैंडल किए हुए हैं। चलिए देखते हैं अपूर्व चंद्रा के बारे में। अपूर्व चंद्रा एक बहुत ही सीनियर आईएएस ऑफिसर है, 1988 बैच के आईएएस ऑफिसर है, महाराष्ट्र काडर के। इससे पहले Apurva Chandra ministry of petroleum and natural gas में सर्व कर चुके हैं 7 साल तक। इसके अलावा वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं महाराष्ट्र सरकार में इंडस्ट्रीज के, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसेंट टाइम्स में इन्होंने कमेटी हैंडल की थी डिफेंस एक्विजिशन को लेकर। यहाँ पे इनका काफी योगदान रहा था। डिफेंस एक्विजिशन जो प्रोसीजर 2020 आया था उसके जो कमेटी के चेयरमैन थे वो अपूर्व चंद्रा ही थे। इन्होंने 1 अक्टूबर 2020 से secretary ministry of labour and employment के तौर पे इन, ये अभी वहां पे वर्क कर रहे हैं और अभी Apurva Chandra will be the chairman of governing body of International Labour Organisation from October 2020 to June 2021। अगर इस टॉपिक के ऊपर कोई खबर आई है तो हम आपको जल्द से जल्द आते रहेंगे StudyIQ के ऊपर। That is it from my side. I am signing off. Thank you very much. जय हिंद।